आप लोग देख रहे हैं बाहू एक्सप्रेस और नाम आपको तो पता ही है, जी हाँ, राहुल खत्री। शुक्रिया अदा करूंगा, खैर अभी तो पिछले दो दिन से वापसी की है फील्ड में। शुक्रिया अदा उन तमाम लोगों का जिनकी दुआओं के कारण जो है जल्दी सेहत रिकवरी हुई और एक बार दोबारा से अपनी सेवाएं देने के लिए आप सबके प्यार और ब्लेसिंग्स के कारण जो है दोबारा से ज़िंदगी धीरे धीरे पटरी पे आई है। आपने कैप्शन में पढ़ा होगा, कैप्शन में आपने पढ़ा, आज से नया साल शुरू हो चुका है और कितने तोहफे मिलेंगे यूटी के जम्मू वासियों को। अब आप भी हैरान होंगे कि जब भाजपा सरकार ये कहते आई है कि धारा 370 और 35 ए के पतन के बाद यूटी बन चुकी है, नौकरियां ही नौकरियां होंगी, तरक्कियां ही तरक्कियां होंगी, लेकिन सोशल मीडिया की अगर बात की जाए तो बहुत बार ऐसा देखा जाता है कि तमाम लोग सोशल मीडिया में अपनी प्रतिक्रियाएं जो हैं वो बताते हैं। क्या प्रतिक्रियाएं होती हैं? कईयों ने तो ये भी शुरू कर दिया कि मंदिरों का शहर है जम्मू, जी हाँ हम जानते हैं। लोगों ने टोल प्लाजा का शहर जो है वो भी कहना शुरू कर दिया। मैं तमाम लोगों को एक बार दोबारा से कहना चाहूँगा, बहुत नसीब वाले हम और बड़ा गर्व महसूस होता है कि जम्मू कश्मीर हिंदुस्तान का ताज था, है और हमेशा रहेगा। और जम्मू मंदिरों का शहर है, इसको मंदिरों का शहर ही रहने दीजिए। इनको अलग-अलग नामों से जम्मू को मत बुलाइए, क्योंकि मंदिरों का शहर जम्मू ये हमारी पहचान है और इस पे हमें गर्व महसूस होता है। आपने अपना गुस्सा निकालना है, आप सोशल मीडिया पे, वो आपका हक बनता है, आप निकाल सकते हैं। लेकिन आज एक तो आज बैसाखी के दिन कहा जाता है कि नया साल शुरू होता है और कहीं ना कहीं एक तरफ आज बैसाखी है, खुशियों की लहर है, और दूसरी तरफ आज मंगलवार के दिन पहला नवरात्रा भी है। सबसे पहले तो हमारे चैनल के माध्यम से आप सभी को नवरात्रों की और साथ ही साथ बैसाखी की ढेर सारी शुभकामनाएं। और अभी चलते हैं, और ये जो कैप्शन आपने पढ़ा कि यूटी बनने के बाद आज तो नया साल शुरू हो गया 2021 का, वैसे तो पहली जनवरी को हुआ था, लेकिन आज से जो नया साल शुरू हुआ है और कितने तोहफे जो हैं वो सेंटर सरकार या भाजपा सरकार जो सेंटर में बैठी है, यूटी बनने के जो फ़ायदे गिना रही थी, अब कितने और फ़ायदे और तोहफे मिलने वाले हैं, वो तमाम लोग आप जानते हैं कि हम तमाम खबरें कवर करते भी हैं। इस सब पे चर्चा करने के लिए, खास चर्चा करने के लिए हमारे साथ श्यामलाल लंगर जी हैं, जो कि बीजेपी के ट्रेड एंड इंडस्ट्री के कन्वीनर भी हैं, और इनसे बात भी करेंगे और जानेंगे कि आखिरकार, अ, सर आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। सबसे पहले आपको अ, नवरात्रों की और बैसाखी की ढेर सारी शुभकामनाएं। बातचीत शुरू करने से पहले क्या संदेशा देना चाहते हो पूरे हिंदुस्तान को और दुनिया भर को आज के इस पावन पर्व पर?
<clears throat> देखिए राहुल जी, सबसे पहले तो मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ कि आप पिछले दिनों जो क्राइसिस बना उससे उभरते हुए आज फिर बाहर आए आप। माता रानी आपको तंदुरुस्ती दे, सेहत बख्शे। और आज मैं अपने यूटी के व्यापारियों को, यूटी की जनता को, लद्दाख की जनता को और देशवासियों को मुबारकबाद देना चाहता हूं कि एक चीज़ तो मैं क्लियर करना चाहता हूं कि आज जो हमारा पावन पर्व है, आज के दिन हमारा नया साल शुरू होता है, क्योंकि जो हिंदुस्तान का नया साल है वो आज से स्टार्ट होता है। तो पूरे भारतवासियों को मैं ये संदेश देना चाहता हूँ आपके माध्यम से, भाई जब भी आपने नया साल मनाना है तो आप 13 अप्रैल को, जिस दिन बैसाखी आती है, उस दिन आप नया साल मनाएं। जो हम 31 दिसंबर मनाते हैं, ये तो अंग्रेजों का था, वो चले गए हैं। हम हिंदुस्तानी हैं, हिंदुओं की बात करेंगे, हिंदू तत्व की बात करेंगे, हिंदुस्तान की बात करेंगे। दूसरा नंबर, मैं पूरे भारतवर्ष को, यूटी की व्यापारियों को, जनता को मुबारकबाद देना चाहता हूं कि आज मंगलवार के दिन माता रानी के नवरात्रे हैं, शुरू हुए हैं और ख़ास तौर पे बैसाखी के पावन अवसर पे मैं सभी को बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत मुबारकबाद देना चाहता हूं। और दूसरा, महारानी भगवती वैष्णो माता से मैं प्रार्थना करता हूं, हे भगवती माँ, इस कोविड-19 से हमारी स्टेट को, हमारे देश को इससे वंचित करें, बचाएं और हमारा व्यापारी जो है वो अपने कार्य में तरक्की कर सके, अपने व्यापार को संभाल सके और अपने लोगों की, अपने कंज्यूमर की सेवा कर सके। यह मैं आपके माध्यम से सबसे पहले ये संदेश देना चाहता हूँ।
श्याम जी, हमने कैप्शन में पहले ही बता दिया और तमाम लोगों ने कैप्शन पढ़ी भी है। ये जो हमेशा से भाजपा सेंटर में हो या फिर जम्मू की बात की जाए, जम्मू कश्मीर की बात की जाए, हमेशा ये से ये कहते आई है कि अब यूटी बन गया है, तरक्की ही तरक्की है, नौकरी ही नौकरी है, डेवलपमेंट ही डेवलपमेंट होगी, रोजगार बढ़ेगा। बहुत सी चीज़ें जो हैं 5 अगस्त 2019 से लेकर 2021 साल चल रहा है, लगभग 2 साल पूरे होने वाले हैं 5 अगस्त को, जब केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर बन जाएगा, तो बन, बन गया है, 2 साल होने वाले हैं। लेकिन आपको लगता है कि कुछ चीज़ों को लेकर जहां पर कोरोना काल एक बहुत बड़ी बाधा रहा, साल एक चला गया, अभी भी कोरोना काल से दोबारा से वो समय आ गया, तमाम लोग प्रिकॉशंस ले रहे हैं, लोगों को अभी भी दिलों में ये चीज़ें हैं कि जो वादे भाजपा सरकार ने किए थे उन पर शायद पूरी तरह से वो पूरा नहीं कर पा रहे, क्योंकि डेली वेजेस की बात की जाए, बीएसएफ सीआईएसएफ की बात की जाए, हम अक्सर बीएसएफ सीआईएसएफ के जो स्टूडेंट्स हैं, एस्पिरेंट्स हैं, उनके पास जाते हैं और वो सीधा बोलते हैं कि जब डीडीसी इलेक्शन आई थी तब ये बोला गया था जितेंद्र सिंह राणा जी द्वारा कि आप हमें वोट दीजिए, हम आपको जो है नौकरियां प्रदान करेंगे। आज 80 से 85 दिन हो गए हैं, वो भूखे प्यासे, वो बारिश नहीं देख रहे, धूप नहीं देख रहे, वो वहां पर अपने संघर्ष की लड़ाई लड़ रहे हैं। भाजपा पर जो प्रदेश अध्यक्ष हैं रविंदर रैना जी, उनको तीन बार मिलते हैं और कहते हैं कि मेरी बातचीत हो रही है, लेकिन अब कहीं ना कहीं उनको लग रहा है कि भाजपा हमें वो नौकरियां नहीं देना चाहती जो उन्होंने डीडीसी इलेक्शन के पहले वादा किया था। ये तमाम चीज़ें हो रही हैं, कैसे देखते हो? कोरोना काल एक तरफ और दूसरी तरफ जो वादे भाजपा सरकार ने यूटी बनने के बाद किए थे, आपको लगता है कि वो पूरे नहीं हो पाए?
देखिए, ऐसे है राहुल जी कि कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो भारतीय जनता पार्टी ने पूरी नहीं की हो। हाँ, कुछ चीज़ों में देरी हो सकती है, ये मेरा मानना है, क्योंकि आपको पता है पिछले साल भी कोविड-19 कोरोना वायरस की वजह से पहले तो देश को संभालना पड़ा, क्योंकि हमारा देश है तो हम हैं, हमारा शहर है तो हम हैं, हमारा मोहल्ला है तो हम हैं, हमारा घर है तो हम हैं। तो सबसे पहले तो देश को बचाना था, देश को बचाया। अभी आपको पता है कि थर्ड जो इसकी वायरस की लहर आ गई है, इससे भी देश को बचाना है। और हमारे यूटी के अंदर बहुत सारे ऐसे काम हो रहे हैं कि कभी जो 70 वर्षों में आज तक हुए नहीं।
ये आपने बिल्कुल सही कहा, यही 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 जवाब जनता के हैं कि जो सत्तर वर्षों में आज तक ऐसे काम भी नहीं हुए, तरक्कियों के दौर तो हो रहे हैं, ठीक है, स्मार्ट सिटी की तरफ जम्मू आगे बढ़ रहा है, लेकिन ऐसे काम भी सत्तर सालों में नहीं हुए। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर ऑल वाइन एसोसिएशन के लोग यहाँ पर खड़े हैं और ये कह रहे हैं कि हमारा निवाला छीन कर बाहर के राज्यों के लोगों को बांटा जा रहा है, उनको कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर आप दो सौ दुकानें और खोलिए शराब की या तीन सौ और खोलिए, आप बाहर वालों को रोजगार दीजिए, उनको कोई दिक्कत नहीं है। कहीं ना कहीं रोजगार यहाँ के लोकल यूथ का बढ़ेगा, यहाँ के लोकल बच्चे वहां पर कोई काम करेगा, कोई इंप्लॉय काम करेगा, रोजगार बढ़ेगा, दाल फुल्का चलेगा। लेकिन उनको बिल्कुल ये गवारा नहीं है कि उनसे जो इतने सालों से खानदानी दुकानें चलाते आ रहे हैं, जिनके दादा परदादा काम करते थे, जिनका रोजमर्रा की अगर दो फुलके खाने हैं तो इसी पर निर्भर हैं, आज वो भी छीना जा रहा है और सबका सब जो है बाहर वालों को दिया जा रहा है। लेकिन इस चीज़ को नकारते हैं रविंदर रैना जी। कल भी हमने उनसे सवाल पूछा था कि इनका निवाला छीनकर बाहर दिया जा रहा है, उनका किसी का निवाला कहीं नहीं जाएगा, इनका हक इनको मिलेगा। आपको लगता है ये जो डबल माइंडेड चीज़ें पब्लिक में जा रही हैं, एक तरफ रविंदर रैना जी कहते हैं कि आपको हक मिलेगा, चाहे वो बीएसएफ सीआईएसएफ वाले हों, चाहे वो ऑल वाइन एसोसिएशन वाले हों, और वहीं पर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा जी के उनके सुर कुछ अलग नजर आते हैं, वहीं पर जितेंद्र सिंह जो हैं उनके सुर कुछ अलग नजर आते हैं। तो ये क्या पार्टी में आपस में ये बातें भी नहीं होती कि किसने कौन सा बयान पब्लिक डोमेन में देना है, ताकि लोगों के बीच में ये दुविधा नहीं रहे कि जितेंद्र सिंह जी की बात माने, लेफ्टिनेंट गवर्नर जी की बात माने या रविंदर रैना जी की बात माने?
देखिए, ऐसे है राहुल जी, मैं इस चीज़ को क्लियर करूंगा।
जी।
आप देखिए कि हमारे किसी भी पार्टी के नेता ने, चाहे हमारे डॉक्टर श्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी हों, चाहे हमारे पार्टी के अध्यक्ष रविंदर रैना जी हों, किसी ने भी इस चीज़ को डिनाई नहीं किया है कि हम ऐसा नहीं करेंगे। आपको मालूम है कि यहाँ पे अभी यूटी में सरकार नहीं है, एडमिनिस्ट्रेशन का सारा रोल है।
एलजी महोदय जहाँ बैठे हुए हैं और आपके माध्यम से मैंने पहले भी बहुत दफ़ा रिक्वेस्ट की है कि अगर एलजी महोदय आप ये मीडिया देखते हैं तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि कम से कम आप, जैसे सभी नेताओं ने कहा, इतना तो कीजिए जो हमारे 70 सालों से यहाँ पे वाइन ट्रेडर काम कर रहे हैं, इनको तो रहने दीजिए। बाकी आपके पास बहुत सारे एरिए खाली हैं, जहाँ पे आप ई टेंडरिंग कर सकते हैं, वहाँ पे कीजिए। इन लोगों का निवाला जो है वो नहीं छोड़ना, टूटना चाहिए और इनको, इनकी रोजी रोटी है जो इनको मिलनी चाहिए। मैं आपके इस चैनल के माध्यम से रिक्वेस्ट करता हूँ एडमिनिस्ट्रेशन को भी और एलजी महोदय को भी और सेंट्रल सरकार को भी।
आपको लगता है इन सब चीज़ों से जो है ऑपोजिशन को बहुत बड़ा मौका मिल रहा है? पहले बढ़ती महंगाई को लेकर वो लगातार प्रदर्शन करते नजर आए कि देखिए, जब पहले भी जब गैस सिलेंडर की कीमतें बढ़ती थी, पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ते थे, तो स्मृति ईरानी जी खुद सड़कों पर आ जाती थी और कहती थी, देखिए जी, गैस सिलेंडर बढ़ गया, हम कैसे करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। और आज बढ़ते हुए पेट्रोल के दाम, डीजल के दाम, गैस सिलेंडर के दाम भाजपा सरकार को नहीं दिख रहे। और कहीं ना कहीं लोगों के दिलों में ये मंशा भी है, देखिए, कि जब इलेक्शन पास आती है तो चीज़ें सस्ती हो जाती हैं, कभी सब्सिडियां देने शुरू कर देते हैं, कभी ठीक है जी पेट्रोल भी नीचे आ जाएगा, महंगाई नीचे आ जाती है। जब इलेक्शन जीत जाते हैं तो फिर से महंगाई को कंट्रोल करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। रही बात, आपने बात की कि मैं भी ये दरख्वास्त करता हूँ एलजी साहब से कि इनको जो 70 सालों से दुकानें चला रहे हैं, इनको इनका हक मिले। कल परसों चौथ जब से वाइन शॉप वाले प्रोटेस्ट कर रहे हैं, हम लगातार उनके साथ वार्तालाप कर रहे हैं, लगातार कवरेज कर रहे हैं। उनका साफ तौर पर एक और भी कहना है कि जो बाहर का व्यक्ति आएगा उसको कितनी ही सहानुभूति यहाँ के लोगों से होगी, हमारी परंपरा, हमारी सभ्यता की कितनी सहानुभूति होगी, उनको क्या लेना देना यहाँ के लोगों से। आज तक कभी हमने नहीं सुना जम्मू कश्मीर में या लद्दाख में कोई व्यक्ति जहरीली शराब पीने के कारण जो है मर गया, मिलावटी शराब पीने के कारण जो है मर गया। कल को क्या गवर्नमेंट उनको हमारा हक छीन कर उनको देती है, तो कल को अगर मिलावटी भरी सरकार, मिलावटी वाली शराब अगर यहाँ के लोगों को मिली, उनकी मौतों का जिम्मेवार कौन होगा? क्या सरकार जो बैठी है वो जिम्मेवारी लेगी इस चीज की?
देखिए राहुल जी, जितने भी हमारे यहाँ पे वाइन शॉप वाले थे, जो लाइसेंस होल्डर थे, इनकी जिम्मेवारी बनती थी कि लिकर को एक सही ढंग से, सुचारू रूप से बेचने का इनका भी एक फर्ज बनता था। इसीलिए 70 सालों में आज तक कोई भी, हमारी पहले स्टेट हुआ करती थी, आज यूटी है, यहाँ पे वाइन की वजह से किसी की मृत्यु नहीं हुई।
जी।
क्योंकि इसका एक ही कारण था कि जो हमारे वाइन ट्रेडर हैं, इन्होंने एक बड़े सिस्टम से, ईमानदारी से और सूझबूझ से इन्होंने काम किया।
ईमानदारी।
लाइसेंस होल्डर और कंट्रैक्टर में बहुत फर्क होता है।
बिल्कुल।
कंट्रैक्टर को एक साल का कंट्रैक्ट मिलेगा, उसने अपना मुनाफा देखना है, वो अपना मुनाफा देखेगा।
उसने अपना मुनाफा देखना
कल जनता के साथ क्या होता है, कोई लेना देना नहीं है।
कोई लेना देना
इसलिए मैं आपके माध्यम से फिर एक दफ़ा कि अपने वाइन ट्रेडर को भी सद्भावना देता हूँ, हिम्मत रखिए, और एलजी महोदय साहब से रिक्वेस्ट करता हूँ, एडमिनिस्ट्रेशन से रिक्वेस्ट करता हूँ, इस चीज़ के ऊपर विचार करने की बहुत ज़रूरत है। बाकी आपने कहा भाई जतिंदर सिंह जी कुछ बयान देते हैं, रविंदर रैना जी कुछ बयान देते हैं, बातों का हेर फेर हो सकता है। उनकी बात का मकसद एक ही है कि हमारी यूटी के अंदर, जम्मू के अंदर जो ट्रेडर है वो डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए, चाहे वो नौकरी पेशा वाले हों, चाहे कोई भी हो। ये भी पूछा आपने, किसी ने डिनाई नहीं किया भाई हम आपको नौकरी नहीं देंगे, हम आपको पक्का नहीं करेंगे, हम आपकी तनख्वाहें नहीं बढ़ाएंगे। इसके ऊपर प्रोसेस जारी है, थोड़ा सा टाइम लगेगा, इंतजार करना पड़ेगा, हर मसला जो है हल होगा। अभी यूटी के ऊपर आप देखिए, खरबों रुपए खर्च किए जा रहे हैं। हमारे नरेंद्र भाई मोदी जी करोड़ों रुपए के पैकेज दे रहे हैं। इस यूटी के लिए कौन सी कमी छोड़ी है? अगर यहाँ पे मेट्रो आ रही है, स्मार्ट सिटी बनने जा रही है, रिंग रोड बन रही है, दो दो एम्स दिए गए हैं, आईटी कॉलेज दिया गया, आईएमएम दिए गए हैं, गंडोला दिया गया है, अभी आपका वो ये जू दिए जा रही है।
श्याम जी, इन तमाम चीजों से मैं रोकना चाहूंगा श्याम जी, मैं ये तमाम चीजें जानता हूं और बहुत से प्रोजेक्ट ऐसे भी है जो अभी तक कंप्लीट नहीं हो पाए, चाहे उसकी बात की जाए, गंडोला अभी आधा चला है, अभी बहुत लंबा अभी उसका सफर बाकी है।
बहुत सारी चीज, बहुत सुन लीजिए पूरी बात
मुबारक मंडी हेरिटेज प्रोडक्ट जो प्रोजेक्ट है वो कितने सालों से लगा है, ना जाने कब तक कंप्लीट होगा। जितनी हरासमेंट वहां के मुबारक मंडी के लोग फेस कर रहे हैं, शायद कोई नहीं कर रहा। दोनों गेटों को बंद कर दिया गया है, कोई बीमार होता है, राजी होता है, अंदर तक गाड़ी, ऑटो, कोई मेटाडोर तक वहां पर नहीं आ सकती। तो कहीं ना कहीं लोग इस चीज को वेट कर रहे हैं कि तरक्की हो रही है, हम उनका साथ देने को तैयार हैं। लेकिन कहीं ना कहीं लोगों के चहीते रविंदर रैना जी इसलिए भी हैं क्योंकि वो मीडिया को फेस करते हैं, वो लोगों की प्रॉब्लम सुनते हैं, उनको भाजपा की तरफ से हक दिया गया है कि आप बोलिए, खुल के बोलिए, लेकिन बाकी नेता जो हैं वो सामने आके ना मीडिया को फेस करते, ना लोगों को फेस करते। इतने बड़े लीडर जतिंदर सिंह राणा पीएमओ की पोस्ट में बैठे हैं, जो सेंटर में बैठे हैं, वो मीडिया से रूबरू नहीं होते, वो लोगों से रूबरू नहीं होते। श्याम लाल जी की बात की जाए, इतने बड़े जो कांग्रेस के लीडर रह चुके हैं, जिनका एक बड़ा नाम, एक बड़ा रुतबा सियासत में, उन्होंने जब भाजपा ज्वाइन की उसके बाद वो कभी मीडिया से रूबरू नहीं होते, बड़ा कम दिखते हैं, वो लोगों से रूबरू नहीं होते। क्या भाजपा सरकार ने बातचीत करने के लिए, मीडिया को फेस करने के लिए, लोगों को फेस करने के लिए सिर्फ और सिर्फ रविंदर रैना जी को चुना है कि आप आश्वासन दीजिए, लोगों की सुनवाई कीजिए, आप लोगों का भरोसा जीतिए, आप लोगों को भरोसेमंद स्थिति में लाइए, उनको आश्वासन दीजिए? सिर्फ और सिर्फ रविंदर रैना जी ही हर बार फेस करेंगे? कुछ अच्छा होता है तो भी रविंदर रैना जी सामने आते हैं, कुछ उल्टा सुनने को मिलता है लोगों से तभी रविंदर रैना जी सामने आते हैं। भाजपा के बाकी बड़े नेता, कद्दावर नेता आखिरकार है क्यों, क्यों चुप्पी साध कर बैठे हैं?
देखिए, ऐसे है कि रविंदर रैना जी का दायित्व है, ड्यूटी बनती है उनकी, वो प्रधान है ड्यूटी के। उनको हर बात का जवाब देना, हर बात सुननी उनका एक फ़र्ज है और वो सुनते भी हैं, बात करते भी हैं। बाकी रही अदर लीडर की बात, कोई भी ऐसा लीडर नहीं है कि जो मीडिया से बात नहीं करता हो। जब भी जो मीडिया जिस अफसर के पास
का तो हमने गुस्सा भी देखा है, वो तो माइक को भी हटा देते हैं। हमने भी कई बार उनसे सवाल पूछे तो हॉस्पिटल की स्थिति कैसे है। अभी पिछले साल की बात है, वो एक इवेंट आए हुए थे अटेंड करने के लिए, यहीं पर रेलवे के पास एक बड़ा अच्छा होटल है, वहाँ पर आए हुए थे। जब मैंने उनसे ये सवाल पूछा कि जितेंद्र सिंह जी, जो हॉस्पिटल की बुरी हालत है, वेंटिलेटर नहीं है, ऑक्सीजन की कमी है, उनका क्या, तो वो सुनकर अनसुना कर देते हैं। कई बार उनकी ऐसे वीडियोस भी वायरल हुई हैं जहां पर वो मीडिया वालों के माइक पीछे धकेल कर आगे निकलते हैं। साफ तौर पर मतलब भी अच्छा आएगा तो रविंदर रैना जी के दामन पे आएगा, बुरा आएगा तो रविंदर रैना जी के दामन पे आएगा। जवाब देंगे मीडिया को, लोगों को, लोगों के बीच में जाएंगे तो रविंदर रैना जी जाएंगे, अच्छी सुनेंगे या बुरी सुनेंगे, लेकिन रविंदर रैना जी फेस करते हैं। क्यों नहीं जितेंद्र सिंह जी, इतने बड़े लीडर जिनकी सेंटर तक आवाज़ बोलती है, जिनकी वजह से यहाँ पर तरक्की के द्वार हो रहे हैं, बहुत से डेवलपमेंट प्रोजेक्ट जो हैं आने वाले समय में देखने को मिलेंगे, जम्मू कश्मीर की दशा और दिशा बिल्कुल बदल जाएगी, ये चीज़ मानते हैं। लेकिन लोग भी चाहते हैं आज एमएलए नहीं रहे कि एमएलए के घर पे जाकर बोला जाए कि जनाब हमारे पास ये है, ये काम अधूरा पड़ा है, आप हमारी फाइल करवा दीजिए। अब कोई एक व्यक्ति यहां से उठ के दिल्ली साइन करवाने तो नहीं जाएगा। जितेंद्र सिंह जी क्यों नहीं लोगों की बातें सुनते, मीडिया से क्यों बचते नजर आते हैं? सिर्फ और सिर्फ कोई सामने आता है छाती चौड़ी कर कर, 56 इंच का सीना लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के बाद, और वो रविंदर रैना जी हैं जो लोगों की अच्छाइयाँ भी सुनते हैं, बुराइयाँ भी सुनते हैं और वापस उनको जवाब भी देते हैं।
राहुल जी, डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी पूरे देश के एमओएस हैं, खाली यूटी के नहीं हैं। उनके पास इतना काम है जिसका अंदाज़ा ही नहीं है। आपको मालूम है, जिस एक दुकानदार के पास एक दुकान होती है, चार ग्राहक आते हैं ना, तो वो परेशान हो जाता है, वो भी गुस्से में बोल देता है, ग्राहक होता है वो, उनको गुस्से में बोल देता है, "रुकिए भाई।" इनके ऊपर पूरे देश का वजन है, पूरे देश का भार है। ऐसा नहीं है कि मीडिया से बात नहीं करते हैं, करते हैं। मैं देखता हूँ, हर मीडिया से बात करते हैं, हर आदमी से बात करते हैं, हर चीज़ को ट्वीट करते हैं। अभी उन्होंने कहा कि ये सीआईएस और बीएसएफ के जवान हैं कि हम इनको नौकरी नहीं देंगे, कहा कभी, कहा उन्होंने?
ना हामी भरी ना ना किया।
नहीं, हामी देखो ना, ना नहीं, इसका मतलब हम कोशिश कर रहे हैं। इसका मतलब है डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी दिल्ली में बैठ के इनके लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, कैसे ना कर दें वो?
इतना फर्ज तो बनता है कि एक बार उन बच्चों के पास चले जाएं और बोलें, देखिए, आप अपने घरों में चले जाइए, हमें 4 महीने, 3 महीने, 6 महीने का वक्त दे दीजिए, जैसे आपका कुछ हो जाएगा नौकरियों का, हम आपको खुले दिल से यहाँ पर स्वागत करेंगे और आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। जैसे वो रविंदर रैना जी कहते हैं, आऊँ बैठे हैं, चिंता नहीं करनी, कम से कम इतना ही रविंदर रैना जी एक बार उनके पास जाकर बोल दें कि आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आप यहाँ पर बच्चों कमजोर हो जाओगे, हेल्थ आपकी खराब हो रही है, माँ बाप से आप दूर हो, आप थोड़े दिन के लिए 2 महीने, 4 महीने, 6 महीने रुक जाइए, हमारी बातचीत चल रही है, आपकी नौकरियां कहीं नहीं जाएंगी, चाहे 6 महीने बाद लगे, चाहे 6 साल बाद लगे, लेकिन लगेंगी ज़रूर। मॉर्निंग वॉक करने के लिए जाते हैं जितेंद्र सिंह राणा जी, परसों की बात है और कल हमने उनका जिक्र भी किया, तो बीएसएफ सीआईएसएफ के जो लड़के एस्पिरेंट हैं वो भी जाते हैं मॉर्निंग वॉक करने के लिए, तो नमस्ते करते हैं, जितेंद्र सिंह जी नमस्कार, तो अपने वो कमांडो बुला लेते हैं। तो ये कल बीएसएफ सीआईएसएफ के जो एस्पिरेंट हैं उन्होंने ये कहा, आप एक बार उनको फेस कर लीजिए, बच्चे क्या चाहते हैं कि आप एक बार सामने आ जाइए। लेफ्टिनेंट गवर्नर जी के पास इतना समय नहीं होगा, पीएमओ के पास जो है एमओएस हैं पूरे हिंदुस्तान के, उनके पास समय नहीं होगा, लेकिन एक बार बिल्कुल सामने घर है, 80 दिन से बेचारे वेट कर रहे हैं। अगर रविंदर रैना जी चार बार आके फेस कर सकते हैं तो जितेंद्र सिंह जी अगर एक बार आके बोल दें, आप बेफिक्र रहिए, आपको छः महीने वेट कर लीजिए, साल कर लीजिए, 6 साल कर लीजिए, नौकरी आपको पक्की मिलेंगी। हम बातचीत कर रहे हैं, आज नहीं तो कल पक्की मिलेंगी, बस यही वो बच्चे चाहते हैं।
देखिए, ऐसे है कि आपको मालूम है इस यूटी के हालत कैसे हैं। अगर डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी वॉक कर रहे हैं, उनके साथ 10 आदमी और चले जाते हैं, उनको कैसे महसूस हो कि ये वाकई ही बच्चे बीएसएफ के हैं, सीआईएसएफ के हैं। अगर दो लोग गलत उसमें चले जाएं, फिर उसका जवाब कौन देगा? हर एक चीज़ को सिक्योरिटी व्यू के हिसाब से, प्रोटोकॉल के हिसाब से देखना पड़ता है, उसी लाइन पे चलना पड़ता है, उसी हिसाब से बात करनी पड़ती है। हाँ, अगर बिल्कुल घर में वो आते हैं तो हो सकता है उनको टाइम नहीं मिला है या कोई ऐसी बात है। मैं आपके चैनल के माध्यम से मैं डॉक्टर जी से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर इस तरह की बात है तो आप सेंटर में बात रखिए। अगर हमारे नरेंद्र भाई मोदी जी 28,000 करोड़ का पैकेज दे सकते हैं यहाँ पे, और बड़े बड़े पैकेज दे सकते हैं, 35,000 करोड़ रुपए का जो बैकवर्ड एरिया के बच्चे हैं उनके लिए रख सकते हैं, तो ये छोटा सा पैकेज है। इन बच्चों के लिए भी आप थोड़ा सा विचार कीजिए।
देश के लिए मर मिटने को
देश के लिए मर मिटने को तैयार हैं, इनका भी ध्यान कीजिए। और आपके माध्यम से मैं उनको रिक्वेस्ट करूंगा, हाथ जोड़ के विनती करूंगा, इन बच्चों का भी आप ख्याल कीजिए। जो हमें बातें आज फेस करना पड़ रही है मीडिया के सामने, चाहे हम जनता में जाते हैं, तो ये चीज़ें हमें, हम बाहर जाएं, जनता हमें खुशी से मिले, मीडिया वाले हमें खुशी से मिलें कि हमें टेढ़ी नज़र से नहीं देखें। ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है।
खैर, जाते जाते आपसे एक सवाल ज़रूर करेंगे और बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, क्योंकि हमारा जो कैप्शन है वो उसी के इर्द गिर्द घूमता है। हमने कन्वर्सेशन काफ़ी की, क्योंकि बर्निंग मुद्दे जो हैं इस समय बीएसएफ, सीआईएसएफ के चल रहे हैं, बर्निंग मुद्दे जो इस समय ऑल वाइन एसोसिएशन वाले के चल रहे हैं, तो ये कुछ ऐसे बर्निंग मुद्दे हैं। हालांकि बाकी चीज़ों को लेकर, डेवलपमेंट को लेकर बातें ये हम अक्सर करते रहते हैं, बढ़ती महंगाई, कम होती महंगाई को लेकर ये बातें हम अक्सर करते रहते हैं, लेकिन आखिरी सवाल इनसे ज़रूर करेंगे।
दिख रहा है कि यहाँ पर जम्मू या कश्मीर धीरे धीरे बदल कैसे रहा है। हालांकि बहुत बार हम जब बात करते हैं रविंद्र रैना जी से, वो ये कहते हैं कि जो चीज़ें हालात 70 सालों में ऑपोजिशन ने बिगाड़े हैं, उनको सुधारने के लिए कुछ समय ज़रूर लगता है। ये 4, 5, 6, 7 सालों में जादू की छड़ी तरह ठीक नहीं हो जाते। वो दिख भी रहा है। हम देखते हैं आजकल कभी कोई भी यहाँ से निकलता है तो कितनी खूबसूरती जम्मू जो है, जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन बड़ा बेहतरीन काम कर रही है, पौधे लगाए हैं, मतलब पेंटिंग की है, वर्टिकल गार्डन खोले हैं, बहुत से प्रोजेक्ट अभी पेंडिंग भी हैं। आपको लगता है कि उम्मीदें जब लोगों की बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं किसी पार्टी को लेकर, जिस विश्वास के साथ उन्होंने वोट किया होता है, आपको लगता है वो उम्मीदें जो हैं वो इतनी ज़्यादा बढ़ने के बाद उनमें थोड़ा सब्र का बांध टूट जाता है कि उनको हर चीज़ें जल्दी जल्दी चाहिए। आने वाले समय में, मैंने क्यों कैप्शन में लिखा कि और कितने यूटी के तोहफे मिलेंगे, हालांकि कोरोना काल आया, ये चीज़ें सब लोग समझते हैं। जो तरक्की को लेकर एक दिशा जारी की जा रही है कि यहाँ पर तरक्की के द्वार और खुलेंगे, समय लगेगा लेकिन खुलेंगे ज़रूर। आने वाले समय में यूटी होने के जो फ़ायदे गिनवाए गए थे पहले दिन से, 5 अगस्त 2019 से, वो फ़ायदे लोगों को अभी तक दिख नहीं रहे। क्या आने वाले समय में कौन कौन से ऐसी चीज़ें हैं जो यूटी 5 अगस्त 2019 से टूटी है, 2021 में 2 साल हो जाएंगे 5 अगस्त को, कि लोगों को लगे कि हाँ, बड़ा अच्छा है, जिस तरीके से हमने ढोल नगाड़े बजाकर स्वागत किया था यूटी बनने का, अब पता लगा कि 2 साल में और आने वाले सालों में क्या बेनिफिट हमें मिलने वाला है।
देखिए राहुल जी, सबसे पहले तो आपने कहा कि भारतीय जनता पार्टी जब इलेक्शन आती है तो चीज़ें के दाम कम हो जाते हैं।
जी।
आप पूरे वर्ल्ड में देखिए, मिला लीजिए कि जो ऑयल का रेट है, आपको मालूम है जब हमारे नरेंद्र भाई मोदी जी आए थे तब देश की क्या दिशा थी, देश हमारा कहाँ जा रहा था। तो देश हमारा, भारत देश जो है, पूरे वर्ल्ड से बड़ा देश है। मैं पूरे वर्ल्ड से बड़ा देश है और 150 करोड़ की आबादी को कंट्रोल करना, संभालना, देश को चलाना बड़ी हिम्मत की बात है। सबसे पहले तो एक जो हमारा जहाज था वो देश तो डगमगा रहा था। पहले तो नरेंद्र भाई मोदी जी ने आके इसको कंट्रोल किया। डिफेंस हमारा इतना वीक था, उसको बहुत मजबूत किया।
बहुत मजबूत किया,
आपको मालूम है, 1962 से लेके और 2014 तक चाइना हमेशा आगे, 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 आगे आता रहा।
बिल्कुल। पहली बार वो पीछे
पहली बार है, उसको मुंह की खानी पड़ी।
बिल्कुल।
अगर इन चीज़ों से हम उबर गए हैं तो इसका मतलब देश हमारा तरक्की की राह पे चल रहा है।
जी बिल्कुल।
डिफेंस पे हमारे नरेंद्र भाई मोदी जी ने देश को बहुत आगे लिया है और इतना जो कर्जा था वर्ल्ड बैंक का, हमारे नरेंद्र भाई मोदी जी ने ख़त्म किया है, देश को देश के हवाले किया है।
जनता के हवाले किया है। भारतीय जनता पार्टी में 50 दफा बोलता हूँ, किसी एक परिवार की पार्टी नहीं है, ये आपकी पार्टी है, इनकी पार्टी है, जनता की पार्टी है, जन जन की पार्टी है।
हम सहमत हम सहमत है इस चीज से, लेकिन फिर क्यों लोगों में धारणा है कि चंद पूंजीपतियों को बेनिफिट दिलाने के लिए जो सेंटर में बैठी भाजपा सरकार है वो अंबानी और अडानी को जो है फायदा करवाने की कोशिश में करती है। आने वाले समय में देखा जाएगा पानी प्राइवेटाइज हो जाएगा, बिजली प्राइवेटाइज हो रही है, उसके साथ साथ कुछ बैंक भी जो है प्राइवेटाइज किए जा रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं जिस तरीके से भी पीछे भी देखा हमने, कुछ देर के लिए एक नया जुमला आया या नई बात बाहर आई प्रॉपर्टी टैक्स को लेकर। हालांकि बाकी लोग भी प्रॉपर्टी टैक्स देते हैं, मुंबई के लोग प्रॉपर्टी टैक्स भरते हैं, ऐसी बात नहीं है कि नहीं भरते, लेकिन जम्मू कश्मीर के यूटी के जितने यहाँ पर रहने वाले लोग हैं उन्होंने कहा कि अभी हमें थोड़ा समय चाहिए यूटी को समझने के लिए। कोरोना काल भी आया, व्यापारियों की मार है, हमारा पूरा जम्मू कश्मीर टूरिज्म पे डिपेंड है और यहाँ पर पहले 5 अगस्त से पहले यात्राएं बंद हो गई सिक्योरिटी रीजंस के कारण, फिर यूटी बन गया, फिर कोरोना काल आ गया। ये जो छोटे छोटे स्मॉल इंडस्ट्रीज है, हम हमेशा जिक्र करते हैं ढाबे वालों का काम बंद हो गया, ऑटो वालों का काम बंद हो गया, टैक्सी ड्राइवर वालों का काम बंद हो गया। जब कोई बाहर से आएगा ही नहीं घूमने यहाँ पर तो यहाँ का रोजगार कैसे बढ़ेगा? और बहुत ज़्यादा नुकसान, हम हमेशा स्मॉल स्केल्स की जो रहती हैं उनकी बात की जाती है, हमने बहुत कम जिक्र किया है कि होटल इंडस्ट्री को कितना लॉस हो रहा है। जो होटल इधर बड़े बड़े हैं, 3 star property, 4 star property, 2 star property, वहां पर 200-200, 300-300 बंदा एम्प्लॉय काम करता है, उनके घर के रोजगार कैसे चलते होंगे? तो ये तमाम चीज़ों को लेकर अभी भी लोगों के दिल में जो मंशा है कि सिर्फ कुछ पूंजीपतियों को बेनिफिट करवाने के चक्कर में जो है सरकार हमेशा उनको तवज्जो देती आई है।
राहुल जी, इसमें हमें तो नहीं लगता, ना मेरे को लगता है।
लोगों की धारणा है।
लोगों की धारणा नहीं है ये, ये अपोजिशन की धारणा है, पब्लिक की धारणा नहीं है। पब्लिक जो होती है, जनता जो है, जनता जनार्दन जब अपोजिशन प्रोटेस्ट करती है ना, अपोजिशन फिंगरिंग करती है ना, फिर चंद लोग जो जनता के हैं, आप देखते हैं कि अगर कोई भी अपोजिशन पार्टी प्रोटेस्ट करती है उसमें कितने लोग होते हैं, 50, 60, 100। तो हमारा जम्मू ही है, क्या 100 आदमी रहता है यहाँ पे?
बिल्कुल।
वो वही लोग हैं जो अपोजिशन के हैं, जिनको पेट में दर्द हो रही है कि भाजपा, भारतीय जनता पार्टी बहुत तरक्की कर रही है, रास्ते कितने कम कर दिए हैं, उधमपुर का रास्ता कितना होता है, कितना रह गया है।
बिल्कुल।
डोडा जाना होता था आपको कितना टाइम लगता था, अभी आपको सुद्ध महादेव से सीधा डोडा भेज रहे हैं।
दुनिया का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट बन रहा है वहां पर, बन के तैयार होने वाला है।
और यूटी के अंदर इतने, अभी आप देखिए लेह का रास्ता बहुत शार्ट होने वाला है।
बिल्कुल।
बनिहाल से श्रीनगर का रास्ता बहुत शार्ट होने वाला है। प्रैक्टिकली आप काम देखिए ना कितने हो रहे हैं। हाँ, मेरा भी दायित्व बनता है, देखो, अगर बिजली प्राइवेट होने जा रही है, इसमें हमारा दोष है। हम राह चलते देखते हैं कि ये 50 घर हैं जहाँ पे गुंडियाँ पड़ी हुई हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
हमें भी चेक करना चाहिए।
बिल्कुल।
क्या हम सरकार नहीं है?
बिल्कुल।
सरकार कौन है? जनता।
बिल्कुल।
हमारा भी फर्ज बनता है। वो 50 ऐसे ही चल रहे हैं, वो गवर्नमेंट के खजाने में पैसा नहीं जा रहा। आज कौन सा आदमी है जो एक लेबर का आदमी है, वो भी 600 रुपया पर डे लेता है, क्या वो 200 रुपये महीने, 300 रुपये महीने का किराया नहीं दे सकता? उसको प्रॉपर एक कनेक्शन लेना चाहिए। इसी तरह रहा पानी का, मैं कहता हूं कि जब हम ठीक होंगे, जनता ठीक होगी, तो कोई भी चीज़ प्राइवेट नहीं होगी। इसको हमें भी अपने आप को समझने की ज़रूरत है, आम जनता को समझने की ज़रूरत है।
समझने की ज़रूरत।
अगर सरकार 100 करोड़ रुपए की इलेक्ट्रिसिटी लाती है तो 10 करोड़ वापस मिलता है, सरकार क्या करेगी?
बिल्कुल।
कम से कम प्रॉफिट नहीं तो एट पार तो आ जाए। अगर एट पार नहीं आएगी तो सरकार करेगी क्या फिर? उसमें हमारा कसूर है, सरकार का कसूर नहीं है। इसको हमें भी जागना पड़ेगा। अगर कोई गलत कर रहा है तो 10 आदमी खड़े होकर कहेंगे ये गलत है भाई, कल अपने आप हर चीज़ ठीक होना शुरू हो जाएगी। अभी आप देख लीजिए, आपका मोबाइल जो है, <clears throat> आप चार्ज कराते हो 500 रुपये का।
जी।
500 खत्म होता है, आप दोबारा चार्ज कराते हो, चलता है।
बिल्कुल।
अगर ये चीज़ नहीं हो तो आप जितना मर्जी मिसयूज कर लो इसको।
बिल्कुल।
तो ये चीज़ें विचारने वाली हैं, सोचने वाली हैं। बाकी मैं आपके माध्यम से अपोजिशन को भी हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करूंगा, भाई गलत प्रापोगंडे जो हैं वो नहीं चलाएं। अगर आपको काम करना नहीं आता है तो आप भाजपा में आ जाइए, भारतीय जनता पार्टी में मिल जाइए और मिलके हमारे साथ काम कीजिए। आपको तरीका भी आ जाएगा और आपको समझ भी आ जाएगी कि देश को कैसे बचाना है, देश को कैसे चलाना है, और एक अपने आप कर्म भी कमाइए और देश के साथ चलिए।
बहुत बहुत शुक्रिया आपके कीमती समय के लिए। और बड़ा अच्छा लगता है जब इस तरह के लीडर से बात की जाए। और श्याम लाल लंगर जी से जब भी हम बात करते हैं तो बेबाक तरीके से हर एक सवाल का जवाब देते हैं। और हालांकि जो हमारा कर्तव्य बनता है, कमी हम मीडिया वाले में रखते, क्योंकि हम वो इंसान हैं जो जनता परेशान होती है जिन चीज़ों से, वो सवाल पूछने का हक हमारे पास होता है। ये जिम्मेवारी है। माइक हाथ में पकड़ के कुछ भी पूछ लेना, ये जचता नहीं है। पूछो वो जिससे जनता परेशान है, जो जनता के सवाल है, क्योंकि जनता से जुड़ा हुआ मीडिया जो हमेशा एक बीच का रास्ता होता है एडमिनिस्ट्रेशन से सवाल पूछने का, नेताओं से सवाल पूछने का, कि आखिरकार ये जो घर पर बैठकर एक आम नागरिक महसूस करता है, उनके सवाल हम नेताओं से पूछें, एडमिनिस्ट्रेशन से पूछें, ब्यूरोक्रेट से पूछें और जवाब जानें। काफ़ी अच्छा लगता है इस तरह के। हम उम्मीद करेंगे कि बाकी के जितने भी लीडर्स हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, वो इसी तरीके से अपने जो जवाब हैं बिल्कुल बेबाकी से दें। और बहुत सी चीज़ें उन्होंने कही कि हाँ, एक तरक्की की तरफ ये नया भारत है, ये आज का भारत है, ये घर में घुसकर मारना भी जानता है। ये पहली बार हुआ है कि चाइना को पीछे खदेड़ा है। आप वो चीज़ें देखो जो हिंदुस्तान में, जम्मू कश्मीर में बेहतर हो रही हैं। आज पत्थरबाजी बंद हो चुकी है। आज जो भी यहाँ के भाईचारे को ख़राब करने का प्रयास करता है, जितने भी यहाँ पर मिलिटेंट कोशिश करते हैं कि यहाँ पर हम अपनी आतंक की दुकान दोबारा से चला सकें, उनकी भी मंसूबों पर पानी पानी जो है वो फेरा है हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने, सिक्योरिटी एजेंसीज ने। हमने देखा कई दिनों पहले जब उनके श्रीनगर में दुकान बंद होगी तो उन्होंने जम्मू की तरफ रुख किया, तो हमारी यहाँ पर इंटेलिजेंस इंटेलिजेंस की जो टीम है, उन तमाम जम्मू कश्मीर पुलिस को सलाम, इन सिक्योरिटी फोर्सेस को सलाम, जो अपना काम जो है बाखूबी निभा रहे हैं। और ये बदलता हुआ भारत है, आने वाले समय में तरक्की के द्वार भी होंगे और खुशहाली ही खुशहाली होगी। तमाम अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए के साथ। राहुल खत्री, Bahu Express के लिए।